यहाँ पर एक क्वेश्चन है, limiting molar conductivity of NH4OH। यहाँ पर जो है लिमिटिंग molar conductivity को कैपिटल लेमड़ा यानी अपर केस लेमड़ा से, है ना, यानी बड़े अक्षर वाले लेमड़ा से डिनोट किया जाता है, प्रदर्शित किया जाता है। एम एम के किसके लिए है? मोलरिटी के लिए है। और यहाँ पर ये ज़ीरो क्या है, नॉट क्या है, स्टैंडर्ड कंडीशन के लिए है। तो यहाँ पर कैपिटल लेमड़ा एम not क्या है, limiting molar conductivity है, किसके लिए, अमोनियम हाइड्रोक्साइड के लिए, is equal to, तो यहाँ पर आंसर होगा डी। ये किस तरह से होगा, आइए हम देखते हैं। सबसे पहले हम इस बात की जानकारी लेंगे कि कंडक्टिविटी क्या होती है। हम जानते हैं कि कोई भी इलेक्ट्रोलाइट है, उस इलेक्ट्रोलाइट को जब डिज़ोल्व किया जाता है, घोला जाता है, तो क्या होता है, आयंस में जो है टूट जाता है, यानी कि आयनाइज हो जाता है, आयनित हो जाता है। तो वो क्या देता है, पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन देता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमारा अमोनियम हाइड्रोक्साइड है तो ये आयनाइज होने पर क्या देगा, NH4OH, तो क्या देगा, NH4 positive ion और क्या देगा, OH नेगेटिव आयन। अगर मान लो NaCl अगर आयनाइज होगा तो वो क्या देगा, Na positive ion देगा और Cl negative ion देगा। तो ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव आयन्स होते हैं ये क्या करते हैं, करंट को ले जाते हैं, यानी करंट को ले जाने में पॉजिटिव और नेगेटिव आयन्स दोनों का क्या होता है, कंट्रीब्यूशन होता है, योगदान होता है। यानी किसी भी इलेक्ट्रोलाइट की जो कंडक्टिविटी होती है वो किस पे डिपेंड करती है, पॉजिटिव और नेगेटिव आयन के जोड़ पर, यानी दोनों को मिलाकर जो करंट जाएगा वो क्या रहेगा, उस इलेक्ट्रोलाइट की विद्युत अपघट्य की कंडक्टिविटी होगी, ठीक है। लेकिन जब वो लेकिन जब वो कंडक्टिविटी, वो चालकता किसकी हो, हमारे इलेक्ट्रोलाइट के वन मोल की हो, ठीक है ना। इलेक्ट्रोलाइट का क्या हो, एक मोल हो, इलेक्ट्रोलाइट की मोलरिटी वन हो, तब इस कंडक्टिविटी को क्या कहते हैं, molar conductivity कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात का और ध्यान दें कि अगर यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट वीक है, ठीक है ना, तो हम जानते हैं वो क्या होगा, जब डिज़ोल्व किया जाएगा तो वो क्या होगा, बहुत कम आयंस देता है, बहुत कम आयनित होता है, आयनाइज बहुत कम होता है, तो सॉल्यूशन में क्या होंगे, आयंस बहुत कम होंगे। आयंस कम होंगे तो करंट क्या होगा, बहुत कम पास होगा, ठीक है ना। जब करंट ले जाने वाले पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस कम होंगे तो करंट कम पास होगा। लेकिन जब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होगा, हम जानते हैं एसिटिक एसिड ये भी वीक जो है इलेक्ट्रोलाइट है, लेकिन जब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है जैसे कि एच सी एल तो हम जानते हैं ये हंड्रेड परसेंट आयनाइज होते हैं और ये एच प्लस और सी एल नेगेटिव आयंस पूरे के पूरे हंड्रेड परसेंट दे देते हैं, तो इसकी क्या होती है, कंडक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है। उसी तरह हमारा अगर H two S O four है, ये भी क्या होता है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है, ठीक है ना, ये ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड परसेंट आयनाइज होता है तो इसकी कंडक्टिविटी ज़्यादा होती है। लेकिन ध्यान रखें कि अगर अनंत तनुता हो यानी इन्फिनिट डाइल्यूशन हो, यानी हम इतना जो है सॉल्वेंट डाल दें, इन्फिनिट सॉल्वेंट डाल दें, यानी पानी ही पानी मिला दें और जो है इलेक्ट्रोलाइट को इतना डाइल्यूट कर दें, इतना तनु बना दें, इतना पतला कर दें, तो क्या होगा, उसके सारे के सारे जो आयंस होंगे, चाहे वो वीक इलेक्ट्रोलाइट भी क्यों ना हो, क्या होंगे, सारे के सारे आयनाइज हो जाएँगे। यानी अनंत तनुता पर, इन्फिनिट डाइल्यूशन पर वीक इलेक्ट्रोलाइट भी क्या होता है, सारे आयंस उसके भी टूट जाते हैं, वो भी क्या होता है, हंड्रेड परसेंट आयनाइज हो जाता है। यानी अनंत तनुता पर चाहे वीक इलेक्ट्रोलाइट हो, स्ट्रॉन्ग तो हम जानते हैं हंड्रेड परसेंट जो है, है ना, स्ट्रॉन्ग जो है हंड्रेड परसेंट आयनाइज होता ही है, लेकिन अनंत तनुता पर, इन्फिनिट डाइल्यूशन पर वीक इलेक्ट्रोलाइट भी किसकी तरह बिहेव करने लगते हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव करने लगते हैं, क्योंकि अनंत तनुता पर, इन्फिनिट डाइल्यूशन पर जो है वीक इलेक्ट्रोलाइट भी क्या होते हैं, हंड्रेड परसेंट आयनाइज हो जाते हैं। अब यहाँ पर एक बात का और ध्यान रखें कि अनंत तनुता यानी इन्फिनिट डाइल्यूशन में हम उस इलेक्ट्रोलाइट को इतना ज़्यादा डाइल्यूट कर दें, इतना ज़्यादा डाइल्यूट कर दें कि मान लो उसका कॉन्सेंट्रेशन ज़ीरो हो जाए, मान लो उसका गाढ़ापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए, है ना, उसका कॉन्सेंट्रेशन क्या हो, ज़ीरो हो जाए, उस कंडीशन में मोलर कंडक्टिविटी को हम क्या कहते हैं, limiting molar conductivity कहते हैं, है ना। तो यहाँ पर हमें जो है किसके लिए, NH4OH के लिए हमें जो है क्या बताना है, limiting molar conductivity को बताना है कि वो किसके इक्वल होगी, हमारे चार ऑप्शंस में किसके इक्वल होगी। तो हमने अभी सिंपली बताया कि कंडक्टिविटी क्या होती है, उस इलेक्ट्रोलाइट के पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन के सम के बराबर होती है, यानी कंडक्टिविटी में पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस दोनों का योगदान होता है। तो यहाँ पर NH4OH के लिए आंसर क्या होगा, NH4 positive ion और OH नेगेटिव आयन, ये आंसर होना चाहिए। तो हम, तो हम इन चार ऑप्शंस में ये देखेंगे कि किस ऑप्शन से हमें NH4 positive और OH नेगेटिव आयन प्राप्त होगा।
या मिलेगा। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर है ऑप्शन डी, इसमें क्या हो रहा है, जो है N H four C L है और क्या है, प्लस एन ए ओ एच है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर अमोनियम क्लोराइड है और क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है। यानी जब हमने अमोनियम हाइड्रोक्साइड की रिएक्शन किससे कराई होगी, सोडियम क्लोराइड से कराई होगी, ठीक है, है ना, सोडियम क्लोराइड यानी साल्ट से कराई होगी। तो यहाँ पर क्या बना होगा, N H four C L plus N A O H बना होगा। यानी यहाँ पर क्या हुआ, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हुई। इस रिएक्शन में अगर हम देखें तो सोडियम आयन की जगह क्या आ गया है, अमोनियम आयन, और अमोनियम आयन की जगह क्या आ गया है, सोडियम आयन। यानी यहाँ पर क्या हुआ है, डबल डिस्प्लेसमेंट हुआ है, जिससे जो है अमोनियम क्लोराइड और क्या बना है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। अगर हम इस रिएक्शन को उल्टा कर दें, यानी क्या करें, सोडियम आयन और क्लोराइड आयन इसमें से हटा दें या माइनस कर दें, तो फिर हमें क्या मिल जाएगा, हमारा अमोनियम हाइड्रोक्साइड, यानी जो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है वो हमें मिल जाएगा। और इसके जो आयन्स होते हैं वो ही क्या करते हैं, करंट को ले जाते हैं, ठीक है ना, यानी कंडक्टेंस उन्हीं आयंस से होती है। तो हमें क्या होगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड फिर मिल जाएगा। तो हमारे डी ऑप्शन में अगर हम देखें कि हम क्या करें, जैसा हमने बताया अमोनियम क्लोराइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड में से अगर हम एन ए सी एल, ठीक है ना, एन ए और सी एल वापस माइनस कर दें तो क्या होगा, हमें फिर क्या प्राप्त हो जाएगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड हमें फिर प्राप्त हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या है, limiting molar conductivity है। तो यहाँ से हम जो है एन ए सी एल को निकाल देंगे तो ये हमारा अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो है हमें प्राप्त हो गया है। तो ये हमारा आंसर होगा। और बाकी ऑप्शंस को भी अगर हम चेक कर लें तो पहले ऑप्शन ए में क्या है, सोडियम जा रहा है, ठीक है, और क्या जा रहा है, ओ एच। तो यहाँ पर ओ एच निकालने के लिए कहीं पे भी नहीं है, हमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त नहीं हो रहा है, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। बी वाले में अगर हम देखें तो अमोनियम आयन माइनस हो रहा है जो कि यहाँ पर नहीं है, और सी एल माइनस हो रहा है, यानी यहाँ पर भी हमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त नहीं होगा। सी में अगर हम देखें तो हमारा एच माइनस हो रहा है और सी एल माइनस हो रहा है, हमें NH4OH ammonium hydroxide प्राप्त नहीं हो रहा है, ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। लेकिन हमारे डी ऑप्शन में हमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त हो रहा है, तो क्या होगा, इसकी limiting molar conductivity क्या होगी, किसके इक्वल हो जाएगी, यानी हमारे ऑप्शन डी के, यानी इससे भी हमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त हो रहा है, जिसके आयंस से क्या होगी, कंडक्टिविटी होगी, जो कि करंट ले जाते हैं। Thanks for watching.